तो साथियों यह रहा सलवार चुनवाला इसको जो है प्रेस लगाना सिखाएंगे तो सबसे पहले यह देखिए यह जो सिलाया हुगा है इसको इस तरीके से एक से गिरा देते हैं जोर को और यहां पर इस तरीके से प्रेस लगाएंगे प्रेस लगाने से पहले आप पत्रन प से बिच्छा देंगे कि अ कि अ कि यह मोहरी परेस लगा दिए इसके बाद इसको इस तरीके से बिच्छाना है यहां पर प्रेस लगाना है अब इसको ऐसे पलाट लो और इस साइड भी परेस लगा लो यह देखिए अब से जो दूसरा पहर है ऐसे ही से इस तरीके से पकरें और यह जो जो जोड़ है बीच का इसको इस तरीके से प्रेस लगा लें यहां पर आप इस तरीके से पकर लें इसको ऐसे पकड़ें और इस पर क्रीज लगा दें बैठा कर अब यह देखिए अब से इसको इस तरीके से पकरें यह देखिए मोरी का जो है यह प्रेस लग गया क्रीज भी बन गया अब इसको इस तरीके से स्वर्याले बैक साइट है यह सलवार का बैक साइट पीछे का जीदना चून आ रहे उतने और यह बेल्ड पर इसके बाद यह जोर है इस पर प्रेस लगाएंगे इसके बाद यह जो चूल है न इस पर प्रेस लगाएंगे बैठा कर देखिए इसको सीधा करें इसको इस तरीके से यह देखिए अब चैन को चैन बोल रहा है इस यह देखिए अब जो है चूल को शरी आएंगे तो तो चून को शर्याले यह ठीक है जितना अच्छा लगेगा गिरेज जेखने में आगर आप कारिगर और हास्ट प्रेश लगाना है तो इसको इस तरीके से भी टोर लें इसको अंग्ली से एस तरीके से इस तरीके से अंगली से मोटा मोटी सर्या दिया जाता है क्योंकि ये तो चुल हमेशा ऐसा रहेगा नहीं जिसको अच्छे तरीके से प्रेस लगाना है ऐसे इस तरीके से सर्या लेना है फिर जो है प्रेस लगाना है ये देखिए इसी में समय देना है और कहीं से ज्यादा समय नहीं लगता है जैसे कि आप यह देख लिए ठीक है अब इसके प्रेस लगा दें काफी ज़्यादा बेस्क लगएगा कि आप आप लोग कॉमेंट करके बताओ कैसा लगा यह वीडियो चलिए मिलते हैं नेक्स रूडियो में जब तक आप सब्सक्राइब कर ले इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेर कर दे अब इसको यह देखिए यहां से इस तरीके से कि इस तरीके से पकरना है यह देखिए ठीक है ऐसे पकरने का बाद इसको ऐसे फोल्ड कर ले deben ऐसे फोल्ड करने के बाद यहां से इस तरीके से फोल्ड कर ले le बलवार सर्याने का में यहीं तरीका है यहां पर हैंगर लगा कर इस तरीके से टांग दें तो यह वीडियो कैसा रहा है आप कोमेंट करके बता सकते हो चले मिलते हैं नेक्स टूडियो में जब तकाम लगा मैंसा हैपी रहा करो खूस रहा करो